नमस्कार साथियों, अभी तक अगर आप कोई fungicide खरीदते हैं तो उसके साथ Insecticide अलग से लेना पड़ता है, या फिर कोई Insecticide लेते हैं तो उसके साथ fungicide अलग से खरीदना पड़ता है। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जो fungicide होने के साथ साथ Insecticide का भी काम करता है। तो जिस प्रोडक्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है warden, जो कि best Agrolife कंपनी का एक बेहतरीन उत्पाद माना जाता है। अगर बात की जाए warden में उपस्थित technical की, तो इसमें मुख्य रूप से तीन technical उपस्थित रहते हैं। इसमें Azoxystrobin 2.5%, Thiophanate Methyl जो कि रोको के नाम से काफ़ी फेमस है 11.25% तथा Thiamethoxam 25% FS यानी कि फ्लोएबल कंसंट्रेट फॉर्म में उपस्थित रहता है। warden एक systemic fungicide होने के साथ साथ एक systemic insecticide की तरह भी काम करता है। warden का उपयोग सभी रस चूसक कीटों के नियंत्रण के लिए एक कीटनाशक के रूप में किया जाता है। इसके अतिरिक्त बीज एवं मृदा से होने वाले सभी फफूंद जनित रोगों के निवारण के लिए भी warden का उपयोग एक फफूंदनाशक के रूप में किया जाता है। Best Agrolife कंपनी के warden का उपयोग शूट फ्लाई एवं व्हाइट ग्रब के साथ प्रमुख फफूंद जैसे कि फ्यूजेरियम ब्लाइट एवं जड़ गलन के नियंत्रण के लिए किया जाता है। इन सभी के अतिरिक्त warden के उपयोग से बीजों के अंकुरण एवं जड़ों के विकास में भी सहायता मिलती है। इसका उपयोग आप drenching, seed treatment, foliar spray एवं ड्रिप के माध्यम से कर सकते हैं। बात करें warden के डोज की, तो अगर आप इसका उपयोग सीड ट्रीटमेंट के लिए कर रहे हैं तो एक किलो बीज के लिए पाँच एम एल warden पर्याप्त रहेगा। फोलियर स्प्रे के लिए warden का डोज 30 से 40 एम एल प्रति पंप के हिसाब से उपयुक्त रहेगा। बात करें warden की पैकिंग की, तो इसकी packing 100 M L, दो सौ एम एल, चार सौ एम एल एवं 1 लीटर में उपलब्ध होती है। इसके 100 एम एल के पैक की कीमत ढाई सौ से तीन सौ रुपये के आसपास रहती है। वैसे तो मार्केट में warden के बहुत सारे अल्टरनेटिव्स उपलब्ध हैं, लेकिन इसमें से upl का इलेक्ट्रॉन सबसे बेस्ट है। अगर आपको इलेक्ट्रॉन के बारे में जानकारी नहीं है तो आप राइट वाली वीडियो पर क्लिक करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।